खबर जन्पत भिजनौर से है जन्पत के कीरतपूर धाना शेत्र में गोकसी के मामले में फरार चल रहे कीरतपूर नगरपालिका के चेर्मैन वाहने चार सातियों के घरों पर आज पुलिस ने NBW वारंट के नोटीस चस्पा किये हैं गोकसी के दोरान चारो आरोपी मौके से फरार हो गये थी जबकि पुलिस ने च्छै अभियुक्तों को अवायद हतियार सही गोकसी करने के तमाम उपकरण भी बरामत किये थी फिलाल पुलिस ने फरार चल रहे चारो आरोपियों के घरों पर नोटीस चस्पा कर दिये हैं दरसल जनपत बिजनौर के कीरत पुर्थाना शेत्र के वर्तमान नगरपारी का परिशाद चेर्मैन अब्दुल्मनान के गोशाला में अवायद रूप से गोकसी चल रही थी मुकबिर की सूचना पर पुलिस ने चापे मार कारेवाही करते हुए मौके से गाय के अवशेस अवायद हतियार सही चै अभ्यूक्तों को गिरफतार कर लिया था जबकि चेर्मैन सहीद चार अभ्यूक्तों भागने में काम्याब हो गए थी इसी करम में आज विजनौर पुलिस ने कोट से NBW वारंटे लेकर फरार चल रही चारो अभ्यूक्तों के घरों पर नोटिस चस्पा कर दिये हैं सियो नजीबाबाद प्रविमिर कुमार ने बताए कि कीरतपुर नगरपालिका चेर्मैं अभ्यूक्तों अभ्यूक्तों फरार हो गए थी जिनके घरों पर नोटिस चस्पा किये गए हैं उधर लगातार पुलिस चारो आरोपियों की तलाश में जीने की खाक छान रही है साथी आपको बता दें गोकस्ती के मामले में लिप्त कीरतपुर नगरपालिका के चेर्मैं अभ्यूक्तों को लेकर कीरतपुर की राजनीती गर्मा गई है एक तरफ तो सपा कारिकरताओं ने आरोपी बनाएगा चेर्मैन अब्दुलमन्नान को बचाने की पूरी कोशिश की हुई है उधर पुलिस चारो आरोपियों की गिरफतारी के लिए एडी चोटी का जोर लगा रही है गोकसी के मामले में चेर्मैन अब्दुलमन्नान का लिप्त होना मानू जैसे कीरतपुर की राजनीती ने गूचाल आ गया हूँ फिलाल ये मामला जनपत में चल्चाओं का विश्य बना हुआ है और पुलिस इस मामले को गंबीरता से लेते हुए लगातार चारुक फरार अभियोकतों की गिरफतारी के प्रयास कर रही है चार फरार हो गए थे जिनके खिलाब मानी नयारे से आज तो एनमीडरू ले लिए हैं जिनके घर पर चस्पा कर दिए अगरम करवाई और रुकानुनी करवाई आगे की जाएगी जो बागी चार बजे थे चैर्रमेन और तीन अदर्स उनके घरों पर नोटिस तामिल करा दे गए नमस्कार मैं हूँ अन्शु शर्मा और हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा ऐसे ही बागी वीडियो देखने के लिए देखते रहें दे इंडियन समाचार और वीडियो पसंद आने पर हमारे चैनल दे इंडियन समाचार को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले